Activate Windows अगर आपके computer पे भी Windows Activation का ये watermark आता है तो दो ऐसे tricks बताऊँ आसानी से remove कर सकते हो नमबर एक, आपने अपने PC में notepad खोल देना है और अब ये वाला code notepad में copy paste कर देना है फिर file को save करना है पहरे यहाँ से save as type को all files कर दे फिर यहाँ file का कोई भी नाम टाइप करें और file name के साथ dot batch लगा देना है और फिर save पे click कर दे अब जहाँ अपने file save की थी वहाँ एक ऐसी file create हो जाएगी इस पे right click करें और run as administrator कर दे command prompt एक बार खुलेगा और automatically बंद हो जाएगा अब अपने PC को restart कर दे अब यहाँ पे click करें make the computer easier to see थोड़ा नीचे scroll करें और फिर remove background images को select करके on कर देना है फिर apply और ok तो आप देखोगे कि watermark पूरीता से remove हो चुका है और यह code आपको pinned comments में मिल जाएगा